नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। वैसे अभ्यर्थी जो Bihar में सरकारी नौकरी करने की इच्छा रखते हैं उनके लिए बड़ी खबर है। दरअसल बिहार स्पेशल स्कूल शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी BSSTET के लिए Bihar स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड यानी BSEB द्वारा आवेदन मांगे गए हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू भी की जा चुकी है। यह भर्ती कुल सात हजार दो सौ उन्यासी पदों पर की जाएंगी, जिनमें कक्षा एक से पांचवीं तक कुल पाँच हजार पाँच सौ चौंतीस पद और कक्षा छह से आठ तक के लिए सत्रह सौ पैंतालीस सीटें रिक्त हैं। आवेदन की अंतिम तारीख बाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस है। इच्छुक अभ्यर्थी इसके आधिकारिक वेबसाइट W W W dot B S E B S T E T dot com पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आपको मालूम हो कि Bihar के स्पेशल स्कूलों में उन बच्चों का नामांकन होता है जिन्हें देखने, सुनने और बोलने में परेशानी होती है या जो ए डी एच डी जैसे कंडीशन से जूझ रहे होते हैं। चलिए अब आगे इस परीक्षा के आवेदन शुल्क की बात करते हैं। वैसे अभ्यर्थी जो अपना संबंध सामान्य ई डब्ल्यू एस पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग से रखते हैं उन्हें पेपर एक या पेपर दो के लिए नौ सौ साठ रुपए देने होंगे और दोनों पेपर के लिए उन्हें चौदह सौ चालीस रुपए देने होंगे। वहीं जो अभ्यर्थी अपना संबंध आरक्षित वर्ग से रखते हैं, जिनमें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति शामिल है, उन्हें पेपर एक या पेपर दो के लिए सात सौ साठ रुपए और दोनों ही पेपर के लिए ग्यारह सौ चालीस रुपए देने होंगे। बता दें कि इसमें पहला पेपर कक्षा एक से पांचवीं तक के विशेष विद्यालय में शिक्षक बनने की पात्रता के लिए है, वहीं दूसरा पेपर कक्षा छह से आठवीं तक की कक्षा में अध्यापक बनने के लिए है। यदि अभ्यर्थी कक्षा एक से आठवीं तक के शिक्षक बनने की पात्रता चाहते हैं तो उन्हें दोनों ही पेपर पास करने होंगे। चलिए अब आगे जानते हैं कि आखिर कौन से अभ्यर्थी इस परीक्षा में बैठने की पात्रता और योग्यता रखते हैं। इस परीक्षा में केवल वही उम्मीदवार बैठने के योग्य है जो किसी भी मान्यता प्राप्त कॉलेज या संस्थान से स्पेशल एजुकेशन में डीएलएड और स्पेशल एजुकेशन में बीएड की डिग्री प्राप्त कर चुके हैं। यदि उम्मीदवारों की आयु सीमा की बात करें तो उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष और अधिकतम आयु सैंतीस वर्ष के बीच होनी चाहिए। हालांकि जो उम्मीदवार अपना संबंध आरक्षित वर्ग से रखते हैं उन्हें सरकारी मानदंड के अनुसार अधिकतम आयु सीमा में छूट देने का प्रावधान रखा गया है। आइए अब आगे की चर्चा में हम जानते हैं इस परीक्षा के पैटर्न के बारे में। तो आपको बता दें कि बिहार विशेष विद्यालय अध्यापक पात्रता की परीक्षा में सभी प्रश्न बहुविकल्पीय यानी एमसीक्यू ही पूछे जाएंगे। सभी पत्रों में कुल एक सौ पचास बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे। ये सभी प्रश्न एक नंबर के होंगे और परीक्षा में किसी तरह की नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। बता दें कि परीक्षा कंप्यूटर बेस्ड आधारित होगी। परीक्षा के लिए आपको कुल एक सौ पचास मिनट का समय यानी ढाई घंटे दिए जाएंगे। वहीं जो सामान्य वर्ग से अपना संबंध रखते हैं उन्हें न्यूनतम पासिंग मार्क्स पचास फीसदी लाने होंगे। वहीं पिछड़े वर्ग को पैंतालीस दशमलव पाँच फीसदी न्यूनतम अंक लाने होंगे और अत्यंत पिछड़ा वर्ग को बयालीस दशमलव पाँच फीसदी। इसके अलावे एस सी, एस टी, महिला व दिव्यांग वर्ग के अभ्यर्थियों को चालीस फीसदी अंक लाने होंगे। आइए अब आखिरी में हम जानते हैं इस परीक्षा के आवेदन प्रक्रिया के बारे में। लेकिन ध्यान रहे कि आवेदन करने से पहले एक बार जारी हुए नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ें। इसके लिए लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। आगे आवेदन करने के लिए आपको इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इसके लिंक की चर्चा हमने पहले भी की थी, साथ ही लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप चाहे तो यहाँ से डायरेक्ट जाकर भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद होम पेज पर आते ही रजिस्ट्रेशन लिंक पर क्लिक करना होगा। फिर जनरेट हुए लॉगिन क्रेडेंशियल्स की मदद से लॉगिन करें, फिर आवेदन की प्रक्रिया शुरू करें। आगे आवेदन शुल्क जमा करके मांगे गए जरूरी दस्तावेजों को अपलोड कर दें। फिर आखिरी में फिर आखिरी में मिले कंफर्मेशन पेज को डाउनलोड कर प्रिंट आउट निकालना ना भूलें। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।